नमस्ते एंड वेलकम फ्रेंड्स. क्या कभी भी आप आईने के सामने खड़े होके ये क्वेश्चन पूछा है कि मैं कैसी हो गई हूँ, शादी के बाद या फिर बच्चों के बाद? मैंने भी सेम क्वेश्चन खुद से तब पूछा था जब मैंने अपनी हाईली पोजीशन जॉब छोड़कर housewife बनने का फैसला लिया था। घर में रहते रहते दूसरों की छोटी छोटी बातों पे ध्यान दे, दे देते देते मैंने खुद की बड़ी बड़ी बातें इग्नोर करना सीख लिया। मैं डिटेरियोरेट हो रही थी, खुद पे हार्श हो रही थी। एक दिन मैंने सोचा कि मैं सेम क्वेश्चन एक बार जरूर पूछूँगी वापस, लेकिन वाव लगा के, वाव मैं कैसी हो गई हूँ। अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे मैं छोटी छोटी टिप्स यहाँ शेयर कर रही हूँ जिनसे आपको motivation मिल सके खुद के पे ध्यान देने के लिए।
जब हम बिछिया पहनते हैं तो इस तरह से वो पीछे की तरफ रोटेट हो जाती है। उसका जो फोल्डिंग एंड है वो ऊपर आ जाता है और हमारी साड़ी में फंस जाता है, कभी-कभी हमें खुद को भी चुभ जाता है। तो बिछिया रोटेट ना हो उसके लिए आप टो रिंग के दोनों एंड को एक दूसरे से थोड़ा दूर कर लीजिए इस तरह से, और फिर उसको आप अपने टो में पहन लीजिए। पहनते समय उसको जब आप साइड से दबाएँ तो एक बार ऊपर से ज़रूर दबा दें ताकि वो ओवल शेप में हो जाए। एंड एक दूसरे से दूर हैं और वो ओवल शेप में हैं तो वो घूमेगा नहीं। देखिए मैं उसको घुमाने की कोशिश कर रही हूँ फिर भी वो नहीं घूम रहा है। ना उसका एक और ऑप्शन है, आप इस तरह की टो रिंग खरीदिए जिसका फोल्डिंग एंड पे डिजाइन होता है और वो ऊपर की तरफ फोल्ड होते हैं कुछ इस तरह से। जब आप ये टो रिंग पहनेंगे तो ये आपको बिल्कुल भी पैर में नहीं चुभेंगे क्योंकि उसके दोनों एंड पे डिजाइन होता है और इनको पहनना भी आसान है और ये तो घूमते तो बिल्कुल भी नहीं है। इस तरह से आप बिछिया तो खरीद ही रहे हैं तो वो बिछिया खरीदिए जो आपको प्रॉब्लम क्रिएट करके ना दे। साड़ी पहनते समय या दुपट्टा कैरी करने के लिए हम सेफ्टी पिन लगाते हैं, छोटी या बड़ी। तो साड़ी या दुपट्टा उसके एंड में जो रोटेटेड है वहाँ फंस जाता है और निकालने में बहुत डिफिकल्टी होती है। कई बार खींचते खींचते साड़ी या दुपट्टे का धागा खिंच जाता है या साड़ी खुद ही फट जाती है।
तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप छोटा सा बीड ले लीजिए। अगर आपकी साड़ी के मैचिंग का है तो और अच्छी बात है। उसको सेफ्टी पिन में इस तरह से डाल के रख लीजिए। जब भी आप साड़ी पहनेंगे तो ये बीड साड़ी को उस रोटेटिंग एंड में नहीं जाने देगा। ये देखिए, मैंने नेट के दुपट्टे में ये लगाया है और मैं उसको खींच भी रही हूँ, तो भी बीड की वजह से वो दुपट्टा उसके अंदर नहीं जा रहा है। और ये बीड्स बहुत छोटा है तो आपको दिखेगा भी नहीं। नेल पेंट लगाते लगाते साइड की स्किन में भी नेल पेंट लग जाता है और नेल पेंट मैसी लगता है। हम कितना भी संभाल के लगाएं, साइड की स्किन में नेल पेंट चिपक ही जाता है और फिर उसको इस तरह से हमें खरोच के निकालना पड़ता है। कभी-कभी वो निकला तो निकला, नहीं तो पता चला हमारे नेल का नेल पेंट ही खराब हो गया। तो इसके लिए एक हैक है, या तो आप वैसलीन की एक लेयर नेल के चारों तरफ की स्किन में लगा लीजिए, एकदम संभल के लगाइए ताकि आपके नेल में वैसलीन ना लगे, या फिर आप ऑयल भी अपने नेल के चारों तरफ लगा सकते हैं। इसके बाद अगर आप नेल पेंट लगाएंगे, अगर साइड में लग जाएगा तो वो एकदम आसानी से निकल जाएगा, क्योंकि ऑयल और वैसलीन उसको स्किन में ठीक से चिपकने नहीं देते। यहाँ पे एक और मेरा दूसरा हैक है कि नेल पेंट की आप हमेशा दो कोट लगाइए। ये मैंने एक कोट लगाया है, ये उतना अच्छे से ब्राइट नहीं दिख रहा है। सूखने के बाद, मतलब लगभग पाँच मिनट के बाद आप वापस एक कोट लगा लीजिए। नेल पेंट के दो कोट के दो बेनिफिट हैं। पहला ये कि वो ब्राइट दिखने लग जाता है और दूसरा ये कि नेल पेंट जल्दी से उखड़ता नहीं है। जब हम सिंदूर पाउडर वाला यूज करते हैं, लगाने के बाद इस तरह से वो झड़ जाता है या आसानी से मिट जाता है। तो इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए अगेन एक वैसलीन का हैक है। जिस स्टिक से आप सिंदूर लगाते हैं उसके पीछे तरफ से ही सेम ब्रेड्थ का आप पहले वैसलीन अपनी मांग पे लगा लीजिए। उसके बाद उसी स्टिक से आप सिंदूर लेके उसी जगह पे लगा लीजिए। इससे होगा ये कि आपका सिंदूर डार्क दिखेगा, जल्दी से निकलेगा नहीं। इवन अगर आप हल्का सा वाइप भी करेंगे तो वो नहीं मिटेगा। ये हैक आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में मुझे बताइए कि क्या बेनिफिशियल है।
माँ बनने के बाद हमारा बहुत हेयर फॉल होने लग जाता है और हेयर डिटेरियोरेट होने लग जाते हैं, पतले होने लग जाते हैं। तो मैं हमेशा coconut oil, castor oil, almond oil and mustard oil mix करके लगाती हूँ। तीनों की इक्वल क्वांटिटी ले लीजिए और उनको हल्का सा गुनगुना करके अपने बालों की जड़ों पे मसाज कीजिए। ये चारों ऑयल की अलग अलग क्वालिटी है, जैसे कोकोनट ऑयल मॉइस्चराइजर करता है, कैस्टर ऑयल स्ट्रेंथ देता है, जो आलमंड है वो आपकी बालों की लेंथ बढ़ाएगा और मस्टर्ड ऑयल उनको कलर देता है। और आपने तेल को हल्का गरम कुनकुना किया है तो वो इजीली रूट को मॉइस्चराइज करेंगे, ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा मसाज करने से। वीक में दो बार एक महीने के लिए ट्राई करके देखिए, आपको बेनिफिट जरूर मिलेगा। वेरी इंपॉर्टेंट हैक, जब हम बन ठन के कोई हमारे घर में आता है या हम किसी के घर जाते हैं और हम बात करते रहते हैं, अगर वो इस तरीके से मुंह बनाए, मतलब मे बी आपसे, आपके माउथ से बैड अडर आ रही है, तो थोड़ी देर के बाद हमारा चेहरा ही उतर जाता है उसके इस एक्शन की वजह से। फिर हम मुंह बंद करके सिर्फ हाँ और ना में ही जवाब देना शुरू कर देते हैं। उसके लिए एक हैक ये है कि आप थोड़ा सा माउथ फ्रेशनर में भी सौंफ या कुछ भी अपने पास ज़रूर रखिए। मैं सौंफ एंड लौंग एक छोटी सी डब्बी में भर के हमेशा अपने पर्स में रखती हूँ। जब कहीं जाना हो या किसी से क्लोजली बात करना हो तो आप एक लौंग ज़रूर ले लीजिए। लौंग के और कई सारे बेनिफिट्स हैं। आधे उधड़े हुए नेल पेंट बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। उनसे अच्छा है कि आप नेल पेंट लगाएं ही नहीं। अगर नेल पेंट उधड़ गया है तो आप उनको वाइप ज़रूर कर लें। नेल वाइप रहेंगे तो नेल पेंट अगली बार लगाने में आपको आसानी रहेगी। वाइप करने के लिए आप इस तरह से वाइपर, जो नेल पेंट वाइप्स आते हैं, वो यूज़ कीजिए। बिना मेस क्रिएट करे ये बहुत आसानी से आपके नेल पेंट को निकाल देते हैं। एक ही वाइप से ऑल द फाइव नेल्स आप क्लीन कर सकते हैं और ये बहुत चीप आते हैं। वो लिक्विड वाले थिनर से तो काफ़ी बेटर होते हैं। इनसे नेल की क्वालिटी भी ख़राब नहीं होती। अगर आप कोई बैड क्वालिटी का थिनर यूज़ करेंगे तो आपके नेल्स येलोइश होना शुरू हो जाते हैं। तो इस तरह से आप अपने नेल्स का भी ख्याल रखिए।
आपने नोटिस किया हो आर्टिफिशियल या गोल्ड कोई भी ज्वेलरी पहनते पहनते उसके पीछे इस तरह से ग्रीन कलर का डिपॉजिट हो जाता है और वो बहुत पुराने दिखने लग जाते हैं। जैसे ये मेरी एक और इयरिंग है, ये सेम ओल्ड है जितना कि वो पहले वाली, लेकिन ये एकदम ब्राइट दिख रही है कंपेयर टू this one. आप कंपेयर कर सकते हैं। आप इनको मेंटेन करने के लिए सेम जो नेल पेंट वाइप्स मैंने अभी आपको दिखाया उसका एक वाइप लीजिए और ये जो इयरिंग्स है इसको सिंपली आप वाइप कर दीजिए। ये बहुत आसानी से क्लीन हो जाते हैं। आप देख सकते हैं कि कितना सारा ये ग्रीन ग्रीन डर्टी थिंग्स निकला हुआ है। इसी तरह आप उसके कवर को भी वाइप कर दीजिए। मैं ये कोशिश करती हूँ कि जब भी मैं इयरिंग निकालूं उनको एक बार कॉटन से ऑयल लेके ज़रूर वाइप कर दूं। अगर वो ज़्यादा गंदे हो जाते हैं तो फिर नेल पेंट वाइप मैं यूज़ करती हूँ। क्रीम की एम्प्टी बॉटल का एक बहुत अच्छा हैक मैं यहाँ पे शेयर कर रही हूँ। ये डब्बी को एक को आप वॉशरूम में रख दीजिए, तो जब भी कभी हम नहाने गए और हमने इयरिंग उतारना भूल गए, जिनको पानी में गीला नहीं करना है, या आप कहीं रख देंगे तो मे बी वो खो सकते हैं या स्टोन वगैरह निकल सकते हैं गिर के। तो जब भी आप ऐसा कुछ वॉशरूम में रहें और आपको निकाल के रखना है तो इन डब्बियों में ही रख दीजिए, सेफ रहेंगे, चाहे आप दो तीन दिन के बाद निकालिए। इसी तरह बेड की साइड टेबल पे मैं एक डब्बी रखती हूँ। कभी अगर मैं सोने जा रही हूँ, इयरिंग चुभ रही है, तो मैं उस डब्बी में रख के उसी पे रख देती हूँ। अगर आपका भी इस तरह से थोड़ा बहुत टमी निकला हुआ है तो जब भी हम कोई ड्रेस पहनते हैं तो वो बहुत ऑड लगता है। ये वाला देखिए, मैंने यहाँ पे टमी टकर या टमी शेपर यूज़ किया है, जिससे आपका उतना शेप पेट बाहर नहीं दिखता है। आप चाहें तो टमी टकर घर पे ही बना सकते हैं। उसके लिए एक पुराना टी शर्ट लीजिए जिसका कपड़ा स्ट्रेचेबल हो और 12 इंच की लेंथ पे उसको कट कर दीजिए। फिर उसको निडल से ही साइड में इस तरह से शेप देते हुए स्टिच कर दीजिए, अपना मेजरमेंट देते हुए। कपड़ा स्ट्रेचेबल है तो वो आसानी से आपके टमी को प्रेस करता रहेगा। बस टमी टकर में थोड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि जब आप खाना वाना खाते हैं तो थोड़ा सा हैवी लगता है।
होप आपके लिए ये वीडियो बेनिफिशियल रहा हो। इस वीडियो को आप अपनी बेस्ट फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हम मिलते रहें। नमस्कार।